टेस्ला कंपनी को तो आप लोग जानते ही होगे ना। इस कंपनी के शेयर्स मैं आप लोगों को देने वाला हूं बिल्कुल फ्री में। इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। October के महीने में गाड़ियां दबाकर बिकी हैं, लेकिन इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट ने करवट लेना शुरू कर दी है। जिस कंपनी की गाड़ियां लोग बाग आंख बंद करके खरीद लिया करते थे, अब उसी कंपनी को लोग बाग तीखी नजर से देखना शुरू कर गए हैं। जिस कंपनी की गाड़ियों का नाम सिर्फ टॉप सेलिंग कार्स की लिस्ट में सुनाई दिया करता था, अब उन्हीं गाड़ियों का नाम Least selling cars की लिस्ट में भी सुनाई देने लगा है बॉस। तो चलिए इस वीडियो में बात कर लेते हैं October के महीने में सबसे कम बिकने वाली 25 गाड़ियों के बारे में। आमतौर पे तो इस लिस्ट में मैं सिर्फ 15 गाड़ियों को इंक्लूड किया करता था, लेकिन इस बार मैंने सोचा कि आपको जब मैं टॉप 25 सेलिंग कार्स के बारे में बता सकता हूं तो टॉप 25 Least selling cars के बारे में क्यों नहीं बता सकता। तो चलिए शुरू करते हैं। October के महीने में twenty fifth least selling car of India रही है hyundai की वरना, जिसकी 2438, 2438 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। सेडान का मार्केट इंडिया में काफी डाउन हो चुका है, वो बात अपनी जगह सही है, लेकिन वरना पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शंस में मिलती है, उसके हिसाब से इसकी बिक्री थोड़ी बेहतर होनी चाहिए थी। हालांकि मैं आपको बता दूं कि इसकी सेगमेंट की किंग वो वापस से honda सिटी बन चुकी है। इसके बाद ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर है toyota की फॉर्च्यूनर, जिसकी 1893, 1893 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। फॉर्च्यूनर भले ही अपनी सेगमेंट की किंग क्यों ना हो, अपनी सेगमेंट में सबसे ज्यादा क्यों ना बिकती हो, लेकिन अगर बात करें सबसे कम बिकने वाली गाड़ियों के बारे में तो ये ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर है बॉस। और इस बात का घमंड toyota वालों को बिल्कुल भी नहीं है। आने वाले कुछ ही समय में वापस से इस गाड़ी के प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। पहले से ही 50 लाख रुपए क्रॉस कर चुकी है, अब पता नहीं कितने करोड़ रुपए की ये मिला करेगी। ट्वेंटी थर्ड पोजीशन पर है मारुति की इग्निस, जिसकी 1526, 1526 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। मुझे नहीं लगता कि इस लिस्ट में आपने मारुति की कभी किसी भी गाड़ी का नाम सुना होगा या कभी उम्मीद की होगी, लेकिन इग्निस जो कि मारुति का ग्लोबल प्रोडक्ट है वो इस लिस्ट में अपनी जगह बना चुकी है। वैसे तो आमतौर पे इस गाड़ी की 4 से 6000 यूनिट्स काफी प्यार से बिक जाती थी, लेकिन इस महीने इसकी मुश्किल से डेढ़ हजार यूनिट्स ही बिक पाई हैं। ट्वेंटी सेकंड पोजीशन पर भी मारुति की ही एक और गाड़ी है एस क्रॉस, जिसकी 1524, 1524 यूनिट्स ही बिक पाई हैं जैसे तैसे। जब से ये गाड़ी लॉन्च हुई है इसकी बिक्री इतनी कम कभी भी नहीं हुई और कभी भी ये Least selling cars की लिस्ट में नहीं आई है, लेकिन October में आ गई। आगे बढ़े तो 21 पोजीशन पर है tata की टिगोर, जिसकी 1377, 1377 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। एक टाइम था जब tata की कुछ गाड़ियां Least selling car में हुआ करती थी तो कुछ गाड़ियां बेस्ट और लीस्ट के बीच में कहीं होती थी, लेकिन अब इसकी गाड़ियां धीरे-धीरे टॉप सेलिंग कार्स की लिस्ट में एंटर होती चले जा रही हैं। इकलौती टिगोर ऐसी है जो अभी भी Least selling car की लिस्ट में अपनी जगह बनाई बैठी है। ट्वेंटियथ पोजीशन पर है मारुति।
हम Indians on a daily basis कितने सारे अमेरिकन प्रोडक्ट्स और सर्विसेज का यूज करते हैं।
मूवीज नेटफ्लिक्स पर देखते हैं, शॉपिंग अमेजोन पर करते हैं और मोबाइल एप्पल का यूज़ करते हैं। टेस्ला हो, गूगल हो या फिर कोई दूसरी यूएस कंपनी, ये काफ़ी ग्रो कर रही हैं। यूएस स्टॉक्स की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप फ्रैक्शनल शेयर्स खरीद सकते हो, मतलब कि शेयर का एक छोटा सा हिस्सा, जरूरत नहीं पूरा का पूरा शेयर खरीदने की। यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने में पहले आपको काफी एक्स्ट्रा कमीशंस और चार्जेस पे करने पड़ते थे, लेकिन आईएनडी मनी ऐप ने इसको सॉल्व कर दिया है। इस ऐप पर आप अकाउंट ओपन कर सकते हो और मेंटेन कर सकते हो बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के। यूएस स्टॉक्स खरीद सकते हो, बेच सकते हो बिना किसी एक्स्ट्रा ब्रोकरेज फीस के। तो आप अपनी फेवरेट यूएस कंपनीज और ईटीएफएस में बहुत कम पैसों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। जरा सोचो, टेस्ला और गूगल जैसी कंपनीज में मात्र 10 या बीस हजार रुपए में आप इनके शेयर्स खरीद सकते हो। हाल फिलहाल फेस्टिव सीजन चल रहा है और मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के लिए कुछ खास किया जाए। तो आईएनडी मनी ऐप के साथ मिलकर मैं आपको टेस्ला के शेयर्स फ्री में दे रहा हूं। बस आपको कुछ करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक के थ्रू इस ऐप को डाउनलोड करना है और आपको शेयर्स फ्री में मिल जाएंगे। या फिर आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर से, और एक कोड ASY टेस्ला का यूज करके आपको शेयर्स फ्री में मिल जाएंगे।
ट्वेंटियथ पोजीशन पर है मारुति की एक और गाड़ी सियाज, जिसकी सिर्फ 1069, एक हजार उनहत्तर यूनिट से बिक पाई है पूरे भारत में। ज्यादा पुरानी बात ना करूं तो सियाज अपनी सेगमेंट की किंग बन चुकी थी, लेकिन अब ये अपनी सेगमेंट में सबसे कम बिकने वाली गाड़ी बन चुकी है। आप देख सकते हो कि इस लिस्ट में तीन गाड़ियां मारुति की आ चुकी हैं, जबकि ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिला। इसके बाद नाइनटीन्थ पोजीशन पर है renault की डस्टर, जिसकी 786, 786 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। इस गाड़ी की सेल्स काफी बेहतर हो सकती थी अगर ये कंपनी चाहती तो। समय रहते इन्होंने नेक्स्ट जनरेशन इंडिया में लॉन्च ना करते हुए पूरी दुनिया भर में लॉन्च कर दी। हालांकि अब सुनने में आ रहा है कि 2022 में इसकी नेक्स्ट जनरेशन इंडिया आ सकती है। एटीन्थ पोजीशन पर है honda की जैज, जिसकी 760, 760 यूनिट ही बिक पाई है पूरे भारत में। ये गाड़ी अच्छी खासी पेट्रोल और डीजल इंजन दोनों ही ऑप्शंस में मिला करती थी, लेकिन पता नहीं क्यों honda वालों ने इसके डीजल इंजन को डिसकंटिन्यू कर दिया। सेवनटीन्थ पोजीशन पर है honda की डब्ल्यू आर वी, जिसकी 728, 728 यूनिट ही बिक पाई है पूरे भारत में। डब्ल्यू आर वी एक टाइम पर अपनी सेगमेंट की गाड़ियों को काफी तगड़ा कंपटीशन दिया करती थी, क्योंकि ये इकलौती ऐसी गाड़ी थी जिसमें सनरूफ मिला करती थी। लेकिन अब समय ऐसा आ चुका है कि W R V least selling car की लिस्ट में बनी बैठी है, क्योंकि इस गाड़ी को समय रहते बिल्कुल भी अपडेट नहीं किया गया है। सिक्सटीन्थ पोजीशन पर है kia की कार्निवाल, जिसकी सिर्फ 400, 400 यूनिट ही बिक पाई है पूरे भारत में। इस गाड़ी से kia वालों को काफी ज्यादा उम्मीदें थीं। जब इसकी बिक्री नीचे जाने लगी तो kia वालों ने एक से एक बेहतरीन ऑफर भी इस गाड़ी के साथ देना शुरू कर दिए, जैसे कि काफी तगड़ा कैश डिस्काउंट देना शुरू कर दिया। इसके अलावा गाड़ी आप वापस भी कर सकते हो एक महीने के अंदर अंदर अगर आपको ये पसंद नहीं आती तो। लेकिन इतने बेहतरीन ऑफर्स होने के बावजूद भी इस गाड़ी की सेल्स पर कोई असर देखने को नहीं मिला अभी तक। फिफ्टींथ पोजीशन पर है volkswagen की पोलो, जिसकी सिर्फ 319, 319 यूनिट से बिक पाई है पूरे भारत में।
इस गाड़ी की वैसे आमतौर पे डेढ़ या दो हज़ार यूनिट्स काफ़ी आराम से बिक जाया करती थी, लेकिन इस महीने मुश्किल से 300 ही बिक पाई हैं। फोर्टीन पोजीशन पर है datsun की रेडिगो, जिसकी सिर्फ़ 281, दो सौ इक्यासी यूनिट्स ही बिक पाई हैं पूरे भारत में। थर्टींथ पोजीशन पर है morris garages की ग्लॉस्टर, जिसकी 260, 260 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। अगली पोजीशन पर है nissan की किक्स, जिसकी 230, 230 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। इलेवेंथ पर है skoda की रैपिड, जिसकी सिर्फ 165, 165 यूनिट्स बिक पाई हैं पूरे भारत में। हालाँकि skoda रैपिड को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, तो अब इसका सेल्स फिगर आपको कम ही देखने को मिलेगा। हो सकता है अगले महीने आपको जीरो देखने को मिले। इसकी जगह लेने वाली है skoda की स्लाविया, जो कि अगले साल के शुरुआत में लॉन्च की जाने वाली है। टेंथ पोजीशन पर है volkswagen की वेंटो, जिसकी 127, 127 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। पिछले लगभग सात आठ महीने से लगातार ये गाड़ी इस लिस्ट में आती चली जा रही है। अगले साल के शुरुआत में या मिड में इस गाड़ी को भी रिप्लेस किया जाने वाला है एक नई सेडान से, जहां तक है उसका नाम volkswagen वर्टस होगा। इसके बाद नाइन्थ पोजीशन पर है hyundai की टूसॉन, जिसकी 119, 119 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। नेक्स्ट जनरेशन टूसॉन इंडिया में आएगी नहीं आएगी उसका तो नहीं पता, लेकिन हाँ उसकी फ्रंट प्रोफाइल से इंस्पायर्ड क्रेटा का फेसलिफ्ट जरूर अगले साल के आखिर तक इंडिया आ सकता है। अगली पोजीशन पर है volkswagen की टी रॉक, जिसकी सिर्फ 80, 80 यूनिट से बिक पाई हैं। सेवंथ पोजीशन पर है सिट्रन की C5 air cross, जिसकी 64, चौसठ यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। ये कंपनी और इस कंपनी के काम करने का तरीका मेरी समझ से तो बिल्कुल परे है, क्योंकि पहले ही इन्होंने इतनी महंगी प्राइसेस में अपनी एसयूवी को लॉन्च करा और लॉन्च होने के बाद में उसके प्राइसेस को डेढ़ लाख रुपए तक और बढ़ा दिया है एक ही बार में। इतने प्राइसेस होने के बाद में इस गाड़ी को वैसे ही कोई नहीं खरीद रहा, अब बिल्कुल भी नहीं खरीदेगा कोई। जिस गाड़ी को आप कम प्राइसेस में नहीं बेच पा रहे हो तो ऐसी गाड़ी को इंडिया जैसे मार्केट में लॉन्च ही क्यों किया आपने। सिक्स्थ पोजीशन पर है mahindra की अल्टुरस जी फोर, जिसकी 40, 40 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। फिफ्थ पोजीशन पर है datsun की गो, जिसकी 13, 13 यूनिट्स बिक पाई हैं पूरे भारत में। फोर्थ पोजीशन पर है mahindra की मराज़ो, जिसकी 12, 12 यूनिट्स बिकी हैं पूरे भारत में। जल्द ही आप लोगों को खबर सुनने को मिल सकती है कि mahindra ने मराज़ो को डिसकंटिन्यू कर दिया है। थर्ड पोजीशन पर है hyundai की एलेंट्रा, जिसकी 11, 11 यूनिट्स बिकी हैं October के महीने में। एलेंट्रा की सेगमेंट की सभी गाड़ियां जैसे कि honda सिविक या फिर toyota कोरोला अल्टिस, सभी को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, लेकिन एलेंट्रा अभी भी जैसे तैसे जीवित है और उसी तरह से इसकी बिक्री भी चल रही है। इसके बाद सेकंड पोजीशन पर है mahindra की K U V one double O N X T, जिसकी सिर्फ एक सिंगल यूनिट बिकी है October के महीने में पूरे भारत के अंदर। भैया वो सिंगल बंदा, वो सिंगल ओनर अगर इस वीडियो को देख रहा है तो भाई साहब दोनों हाथ जोड़कर आपको लंबा चौड़ा प्रणाम। और अब बात करें सबसे कम बिकने वाली गाड़ी के बारे में जो बिल्कुल भी नहीं बिकी है, datsun की गो प्लस, जिसकी एक सिंगल यूनिट भी October के महीने में पूरे भारत के अंदर नहीं बिकी है। तो ये थी सबसे कम बिकने वाली गाड़ियाँ। I N D money app को डिस्क्रिप्शन लिंक से डाउनलोड करके टेस्ला के फ्री शेयर्स क्लेम करना बिल्कुल मत भूलना। I N D money app को दो मिलियन से भी ज़्यादा इंडियंस यूज़ करते हैं। आप भी अपनी फाइनेंशियल लाइफ ट्रांसफॉर्म करने के लिए इस ऐप को अभी के अभी डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।